Hi friends, welcome back to my channel J R D the well wisher. Friends, ये वीडियो उन लोगों के लिए जो लोग बेंगलोर में बेसिकली रहते हैं। आपको तो पता होगा कोरोना और अभी अभी नया एक वायरस आया ओमिक्रॉन करके, हर किसी को पता नहीं रहता है कि एक अच्छा सा Hospital कहाँ पे अवेलेबल होता है। सभी लोग ढूंढते रहते हैं क्योंकि ये अलग एक स्टेट है। हमारा स्टेट में हमको तो पता चल जाता है अच्छा Hospital कहाँ पे अवेलेबल होता है। तो अभी हम बेंगलोर में, तो बेंगलोर में सबसे अच्छा Hospital कहाँ पे मिलेगा आपको, और वो भी गवर्नमेंट होना चाहिए, क्योंकि गवर्नमेंट Hospital में आपको तो पता ही होगा कि आपको कम पैसा में बहुत कुछ अवेलेबल करा सकते हैं वो लोग, और बहुत कुछ अच्छा ट्रीटमेंट भी हो सकता है। तो फ्रेंड्स, आज ये वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि एक बेंगलोर में, पर्टिकुलर बेंगलोर में आपको एक अच्छा सा गवर्नमेंट Hospital कहाँ पे मिलेगा, कहाँ पे अवेलेबल होगा, वो पूरा डिटेल्स मैं आपको ये वीडियो में दूंगा। तो वीडियो में बने रहिए, पूरा एंड तक देखते रहना। ये जो Hospital के बारे में मैं बोल रहा हूँ, वो Hospital में हर किसी डिजीज़ का ट्रीटमेंट होता है। आप ये बोल सकते हैं कि बच्चे से लेकर, छोटे बच्चे से लेकर बड़े आदमी तक वहाँ पे ट्रीटमेंट हो सकते हैं। हर कोई भी आप कौन सा भी ट्रीटमेंट ले लीजिए, आप हेयर से लेकर फिर आप हार्ट सर्जरी तक ले सकते हैं, आप कैंसर का भी ले सकते हैं, आप कोविड का भी ले सकते हैं। ट्रीटमेंट वहाँ पे होता है और बहुत ही सस्ते पे वहाँ पे ट्रीटमेंट होता है। हम खुद वहाँ पे लास्ट टाइम विजिट किए थे। मेरा जो बेटे का जो ट्रिगर थंब का सर्जरी होने वाला था, वहीं पे हमने उसका सर्जरी किया था और वहाँ पे हमको ओनली वन थाउजेंड रुपीज़ का बिल आया था। आप यकीन नहीं करेंगे, हम वहाँ पे फोर डेज फोर डेज वहाँ पे स्पेंड किए थे। पूरा जितना भी उनका bed charge, medicine, operation, O T का जो चार्ज मिला के थाउजेंड वन हंड्रेड रुपीज़ आया था। और वहाँ पे भी उन लोगों ने हंड्रेड रुपीज़ डिस्काउंट दिया था और उन्होंने थाउजेंड रुपीज़ हमको जो है चार्ज किया था। तो आप इस इसी से ही आप पता लगा सकते हैं कि वहाँ पे कितना सस्ते पे आपको अवेलेबल कराते हैं सारा का सारा जितना भी ट्रीटमेंट। और वहाँ पे फ्रेंड्स आपको एक चीज़ आपको ये सरप्राइज देगा कि वो गवर्नमेंट Hospital में एक भी आपको डस्ट नहीं मिलेगा। इतना क्लीन Hospital मेरा लाइफ में फर्स्ट टाइम देखा हूं कि इतना क्लीन है वहां पे। इस वीडियो में मैं आपको पूरा का पूरा जानकारी दूंगा, तो बने रहिए वीडियो में। और मैं आपको ले चलता हूं Hospital में और विजिट कराता हूं वहां पे, और आपको पूरा का पूरा जो है लोकेशन भी मैं आपको शेयर कर दूंगा, ये कहाँ पे अवेलेबल जो Hospital है इसका लोकेशन शिवाजी नगर जो बस स्टैंड है उसके नियर बाई है, ठीक है। तो इसको राइट साइड में आपको बस स्टैंड मिलेगा, लेफ्ट साइड में ये Hospital अवेलेबल है। वहाँ पे जितना भी डॉक्टर लोग रहते हैं बहुत ही कामली आपसे बात करेंगे। उनका जितने भी सिस्टर्स लोग रहते हैं वो बहुत ही आपको पॉजिटिविटी वे में आपसे के साथ बात करेंगे। इतना काम और इतना वहाँ पे इतना प्यार भी मिलता है। आप मतलब आप ऐसा फील करोगे कि आधा जो डिजीज़ है हमारा वहीं पे चला गया, ठीक है फ्रेंड्स। तो गवर्नमेंट Hospital में ऐसा मिलना बहुत ही आ, मतलब रेयर केस मैंने देखा है। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं वीडियो को शुरू करता हूं और मैं आपको ले चलता हूं बावरिंग Hospital.
ये फ्रेंड्स इसका एंट्री गेट है और यहाँ पे देखिए एंट्री और एग्जिट गेट यहीं पे है और ये ओ पी डी सेक्शन है।
वो देखिए वो चिल्ड्रंस का वार्ड है। ये फ्रेंड्स ये एडमिशन काउंटर है। ये यहाँ पे देखिए बहुत सारा कमरा है जिसमें डॉक्टर लोग पेशेंट को देखते हैं ओ पी डी में। और ये रहा children's O P D tenth paediatric. यहाँ पे ई सी जी का सेक्शन है, लेफ्ट साइड में आप देख सकते हैं सेवनटीन नंबर रूम्स। और यहाँ पे जो है मेडिकल ओ पी डी है, मेडिकल पेशेंट को डिपार्टमेंट है वो। प्लास्टिक सर्जरी का जो ओ पी डी है। लेफ्ट साइड में देखेंगे तो डेंटल का भी डिपार्टमेंट है। इस डिपार्टमेंट में फ्रेंड्स पूरा का पूरा जो एक्सरे वगैरह होता है, ये जो है पूरा एक्सरे का सेक्शन है। यहाँ पे डॉक्टर से ड्यूटी रिपोर्टिंग लिखा है रूम। और यहाँ पे देखिए लिखा है कि एक्सरे रूम है। ये दोनों जो है डिजिटल एक्सरे और normal x ray, manual x ray. और हर जगह पे कैमरा लगाया गया है। हर एक जगह पे आपको मिलेगा बहुत साफ सफाई। ऐसे गवर्नमेंट Hospital में बहुत कम देखने को मिलता है। तो ये जो वार्ड है, वार्ड का डिटेल्स यहाँ पे लिखा गया है पूरा। और यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स पार्किंग का लॉट है, आप यहाँ पे बाइक पार्क कर सकते हैं। ये फ्री पार्किंग है डॉक्टर के लिए। यहाँ पे सभी एम्बुलेंस वगैरह खड़ा रहता है। और ये जो एंट्री है ये डॉक्टर का एंट्री है। यहाँ पे देखिए लिखा है entrance only for doctors, staff members and medical students. और ये वार्ड का जो है अकाउंट सेक्शन है, आप देख सकते हैं। अगर यहाँ पे कुछ अकाउंट्स का काम है तो वहाँ पे होता है। यहाँ पे लिखा है switch off your mobile phones. और ये है ब्लड बैंक। यहाँ पे लिखा है Bowring and ladies virgin hospital Bengaluru. यहाँ पे बहुत सारा जो है लिखा गया है। आज तक तो मैंने जितना भी गवर्नमेंट Hospital देखा है वो बहुत ही गंदा होता है, बट यहाँ पे मैंने आके देखा है एक ऐसा गवर्नमेंट Hospital जो कि साफ़ सफाई के मामले में बहुत ही अच्छा है। यहाँ पे एक ही पास आपको मिलेगा। तो जाने से पहले फ्रेंड्स मैं आपको एक यहाँ का जो माहौल है उसको दिखाना चाहता हूँ। तो वार्ड ये जो नीचे फ्रेंड्स आप देख सकते हैं उस दूसरा सेक्शन वो है पूरा कोविड सेक्शन, वहाँ पे कोविड के लिए रखा गया है।
तो फ्रेंड्स थोड़ा इसका जो वॉशरूम है मैं आपको दिखा देता हूँ। गवर्नमेंट Hospital में इतना साफ सफाई मैंने कभी भी नहीं देखा। यहाँ पे देख सकते हैं इनका जो वॉशरूम है वो भी कितना साफ है। यहाँ पे नहाने के लिए लगाया गया है। यहाँ पे गीजर पॉइंट है।
तो फ्रेंड्स ये था आज का वीडियो। और वीडियो आपको कैसा लगा, अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और अगर इन्फॉर्मेटिव लगा तो दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिए। और फ्रेंड्स मैं आपको बोलूँगा कि आप एक बार ये Hospital को विजिट कीजिए और फिर आपको पता चलेगा कि इनका जो सर्विस कैसा है। तो अगर आप नहीं जाओगे तो आपको पता नहीं चलेगा। मेरा वीडियो के माध्यम से मैंने जितना भी हो सका है इसको कवर करने का कोशिश किया है। और अगर आपको इसका रिलेटेड कोई भी डाउट है तो आप कमेंट्स में पूछ सकते हैं, मैं ज़रूर उसका आंसर देने का कोशिश करूँगा। तो फ्रेंड्स मिलते हैं और एक दमदार, मज़ेदार और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।